नमस्कार दोस्तों, पिछले हफ्ते एक इंसिडेंट हुआ जिसमें सऊदी अरब ने बताया है कि एक्सप्लोसिव से भरे हुए बोट के माध्यम से उसके एक port के ऊपर अटैक करने की कोशिश की गई है। ये जो port है इसका नाम है पोर्ट yanbu. तो आपके exam पॉइंट ऑफ व्यू से एक तो यही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि जो इसकी एग्जैक्ट लोकेशन है वो कहां पर है, क्योंकि अगर आप सऊदी अरब का मैप देखे होगे तो दो इंपॉर्टेंट वाटर बॉडी उसके साथ जुड़ती हैं, एक तरफ है पर्शियन गल्फ, दूसरी तरफ Red Sea. तो चलिए सबसे पहले इसकी एग्जैक्ट लोकेशन देख लेते हैं, बाकी डिटेल हम अपने वीडियो के अंदर ले लेंगे। तो यहां पर भारत से हमें जूम आउट करना होगा और जाना पड़ेगा वेस्टर्न की तरफ, और यहां पर अरेबियन सी है और इसके इधर आप देखोगे तो पर्शियन गल्फ है। तो काफी बड़ी मात्रा में यहां पर जो प्रोडक्शन है ऑयल का वो किया जाता है सऊदी अरब के द्वारा। लेकिन ये जो पोर्ट yanbu है वो आपको यहां पर नहीं मिलेगा, इधर आपको जाना पड़ेगा Red Sea में, और Red Sea के लिए आपको गल्फ ऑफ एडन क्रॉस करके ये जो बाब एल मैंडेब स्ट्रेट है ये क्रॉस करना पड़ता है। और यहां पर आप जैसा कि देख सकते हो ये है आपका पोर्ट yanbu. ये जो बड़ा सा port देख रहे हो काफी इंपॉर्टेंट port है, मैं आप ये आपको वीडियो के अंदर भी बताऊंगा इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। लेकिन port ऑफ yanbu के जस्ट नीचे याद रखिएगा जो जेदा port है वो भी आपको यहां पर मिलेगा सदर्न साइड में। और ये जो पूरी लोकेशन है Red Sea, रिसेंटली भी काफी न्यूज में था, आपको पता है। यहां पर जो सुएज कैनाल है उसको लेकर भी काफी ज्यादा इंसिडेंट हुआ था, आपने देखा था जो शिप है वो आपकी अटक गई थी। तो अगेन ये जो पूरी लोकेशन है ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसके बारे में आपको ध्यान रखना है। और यहां पर मैं आपको एक और चीज बता देता हूं, जैसे port ऑफ ये yanbu port है, इसके अपोजिट में कौन सी कंट्री है, कई प्रकार से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो देखिए इजिप्ट आपको दिख रहा होगा, क्योंकि यहां पर कंफ्यूज हो सकते हैं लोग। सऊदी अरब के सामने आपको दिख रहा होगा नीचे सूडान है और इधर इजिप्ट है, तो इजिप्ट के जस्ट अपोजिट में ही ये port है, इसको आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए यहां पर अब हम देख लेते हैं, जैसा कि आप इस पर्टिकुलर आर्टिकल में देख सकते हो, explosive laden drone boat targets Saudi port of Yanbu. तो इसको डिटेल में देखेंगे और यहां पर रिलेशन देखने की कोशिश करेंगे कि पहले पास्ट में किसके द्वारा अटैक किया गया है, यहां पर क्या कारण हो सकते हैं, इन सबको हम एनालिसिस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आने वाले हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो इस साल, अगले साल जब भी, तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर आपको comprehensive वे में Static, करंट हर एक चीज एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो रिमोटली पायलटेड बोट, ध्यान रखिएगा, जिस बोट के माध्यम से ये जो yanbu port है वहां पर अटैक करने की कोशिश की गई, उसमें एक तो एक्सप्लोसिव्स था, मतलब कि जो गोले बारूद होते हैं उसके माध्यम से अटैक करने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन ये जो बोट है ये रिमोट से आपका ऑपरेट किया जा रहा था, मतलब कि इसमें कोई पर्सन बैठा नहीं था। और यही बताया गया सऊदी अरब के द्वारा और उन्होंने बोला कि हमने इसको इंटरसेप्ट कर लिया और डिस्ट्रॉय कर दिया। कहने का मतलब है कि सऊदी अरब ये कह रहा है यहां पर कि ये जो ये जो बोट हमारे पर अटैक करने वाला था हमारे port के ऊपर, वो अटैक नहीं कर पाया, उसके पहले ही हमने इसको ट्रैक कर लिया और इसको पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया, जिसकी वजह से ब्लैक स्मोक वगैरह ऐसा कुछ प्राइवेट एजेंसीज के द्वारा बताए जा रहे थे। देखिए ये जो पूरा इलाका है ना, यहां पर आपको एग्जैक्ट हंड्रेड परसेंट इंफॉर्मेशन क्या है वो किसी को पता नहीं चल पाती। जो भी मीडिया थोड़ा बहुत बताती है, जो, जो वहां की सरकारें बताती हैं, उन्हीं से थोड़ी बहुत खबर आ पाती है। अदरवाइज क्या एग्जैक्टली port पर अटैक किया गया नहीं किया गया, ये सब कहना मुश्किल हो जाता है। यहां पर आप देख सकते हो जो ब्रिटिश मैरीटाइम सिक्योरिटी कंपनी है एम्ब्री, उन्होंने भी बताया कि कुछ ना कुछ इंसिडेंट ऐसा हुआ था जिसकी वजह से काफी सारा स्मोक यहां पर हमें देखने को मिला, जिसकी वजह से बताया गया कि रेडियो के माध्यम से उस समय बाकी जितनी शिप्स हैं उनको अलर्ट कर दिया गया ताकि इन सारे चीजों को देखते हुए वो अपने आप को तैयार कर लें। लेकिन यहां पर ये जो पूरा इंसिडेंट है, रिसेंटली आपको याद होगा कई सारे वीडियोस हमने बनाए थे कि मिडिल ईस्ट के अंदर ईरान और इजराइल को लेकर काफी कॉन्फ्लिक्ट देखने को मिल रही है। तो यहां पर क्या हो रहा है कि जो ईरान है वो सीरिया के अंदर अपने रोल को बढ़ा रहा है, मतलब कि उसके प्रेजेंस आपको देखने को मिलेंगे। इसको लेकर जो इजराइल है वो पसंद नहीं करता, तो इन्हीं के बीच में यहां पर फर्दर सीरिया के अंदर लड़ाई चलती रहती है। ईरान जो है सीरिया की मदद से यहां पर अटैक करता रहता है और फिर इजराइल भी यहां पर सीरिया के अंदर अटैक करता है ईरान की फैसिलिटीज को। तो ये सारी चीजें चल रही होती हैं। लेकिन इसमें इंपॉर्टेंट यह है कि अगर आप इजराइल का मैप देखोगे तो Red Sea में ही यहां पर आपको एक port है ईरान, जो इजराइल है उसका इलियाट, तो यहां पर भी इंसिडेंट जो है ऐसा बताया जा रहा है कि इजराइल अपने को लगातार तैयार करता रहता है कि ईरान उसके ऊपर अटैक ना कर दे। तो इसी के बीच यहां पर आप देख सकते हो ये yanbu port है और यहां पर अटैक किया गया है। तो जो पूरा रीजन है कहने का मतलब वो हमेशा कुछ ना कुछ आपको अनस्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। कभी यहां पर पर्शियन गल्फ में आप देखोगे तो जो यूएस और ईरान है दोनों के बीच में यहां पर कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स देखने को मिलती हैं। तो अगेन यहां पर जब हम शांति की बात करते हैं तो उतनी अच्छे से चीजें नहीं हो पाती हैं। लेकिन एक क्वेश्चन आता है कि ये जो खबर आई है बेसिकली पिछले, पिछले वीक की बात है, ये वेडनेसडे या ट्यूसडे की बात है जब अटैक करने की कोशिश की गई, तो लेकिन क्या एग्जैक्टली जो बोट था वो yanbu port पर अटैक कर पाया कि नहीं कर पाया, इसको लेकर सऊदी अरब ने कहा है कि हमारी तरफ से तो कोई अटैक नहीं किया गया, हमने पहले ही उसको किल कर दिया। लेकिन मई 2019 में भी अगर आप देखोगे तो यूएस नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर उस समय के, उन्होंने कहा था कि yanbu port पर अटैक किया गया, लेकिन जो सऊदी अरब का किंगडम है उन्होंने इसको एक्सेप्ट करने से मना कर दिया। मतलब सऊदी अरब ने कह दिया कि नहीं ये अटैक नहीं किया गया है। तो कई बार जो देश हैं वो यहां पर मना कर देते हैं कि अटैक नहीं हुआ ताकि यहां पर फर्दर एस्केलेशन ना हो, क्योंकि एक बार अगर वो एक्सेप्ट कर लेंगे कि अटैक हुआ है तो फिर सऊदी अरब के ऊपर कंपल्शन आ जाएगा कि वो भी यहां पर जो भी दोषी है उसके ऊपर अटैक करे। बाकी अगर मैं आपको बताऊं, ये जो port है yanbu port, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है सऊदी अरब के लिए। यहां पर इसकी डिस्टेंस अगर आप देखोगे रियाद इसकी कैपिटल से yanbu port तक, ये करीब 870 किलोमीटर बताई जाती है। और यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं कि सऊदी अरब का ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन बना हुआ है यहां पर, ठीक है। पाइपलाइन की मदद से क्या होता है कि सऊदी अरब जो भी ऑयल का प्रोडक्शन करता है पर्शियन गल्फ में, इस पूरे रीजन के अंदर, उसको यहाँ पर शिप के माध्यम से आपको पता होगा ये जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज है, ठीक है, यहाँ पर उसको क्रॉस नहीं करना पड़ता क्योंकि यहाँ पर भी अनस्टेबिलिटी रहती है लगातार ईरान और जो भी फाइट चलता है। तो यहाँ पर ये क्रॉस करके पूरा इधर आकर और फिर यहाँ पर जो, अ, बाब एल मानदेब स्ट्रेट है उ-, उतना गुजारा ना करना पड़े, इसकी वजह से ये जो ईस्ट वेस्ट पाइपलाइन है क्या किया जाता है कि जो भी ऑयल को भेजना होता है, अ, यूरोप की तरफ, तो पाइपलाइन के माध्यम से ईस्ट से इसको इधर भेज दिया जाता है और yanbu port से जो जितना भी ऑयल है वो आपका सप्लाई किया जाता है। इनफैक्ट यहां पर एक और चीज मैं बताता हूं, 4 लाख बैरल्स पर डे रिफाइन करने की फैसिलिटी है यहां पर, जो ऑयल रिफाइनरी वगैरह होता है वो आपको यहीं पर देखने को मिलेगा। इसकी वजह से ये जो yanbu port है काफी इंपॉर्टेंट है, अ, सऊदी अरब के लिए। लेकिन लास्ट में जो सबसे ज्यादा गेस किया जा रहा है कि यह अटैक किया किसके द्वारा किया जा सकता है, एक तो आपका ईरान बार-बार बताया जाता है, लेकिन यहां पर क्योंकि ये आप देखोगे लोकेशन जो है वो यमन के काफी ज्यादा करीब है और यमन और सऊदी अरब को लेकर काफी अक्सर फाइट आपको सुनने को मिलती होगी। पिछले कई बार ऐसे इंसिडेंट्स हुए हैं, जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, दिसंबर के महीने में सऊदी अरब का एक टैंकर जो है वो भी इसी प्रकार के बोट के माध्यम से अटैक किया गया था जेदा port पर। जेदा मैंने आपको पहले ही बताया, yanbu से एकदम सदर्न साइड में यहां पर आपको देखने को मिलेगा जेदा port. और उसके जस्ट बाद एक और इंसिडेंट हुआ था Red Sea के अंदर, जहां पर फर्दर सऊदी अरब का एक टर्मिनल है वहां पर अटैक किया गया था। और उस समय हौती जो रेबल्स हैं यमन के अंदर, हौती रेबल्स हैं, मैं अभी आपको इसके बारे में भी बता दूंगा। तो यहां पर क्या होता है, वो एक्सेप्ट कर लेते हैं इन सारे इंसिडेंट्स को। जो हौती रेबल्स हैं उनका कहना है कि सऊदी अरब हमारे सॉइल के ऊपर, मतलब कि जो यमन है इसके ऊपर, अ, मतलब इंटरवेंशन करने की कोशिश करता रहता है जो उसको नहीं करना चाहिए। इसकी वजह से हौती रेबल्स इससे खुश नहीं होते हैं। लेकिन जो, जो लास्ट वीक इंसिडेंट हुआ था इसको अभी के लिए हौती रेबल्स ने एक्सेप्ट नहीं किया है। और जहां तक फाइट की बात है, यहां पर मैं बता दूं जो हौतीज हैं वो आपको यमन के अंदर कई सारे एरिया कैप्चर करते हुए देखने को मिलेंगे। इनफैक्ट यहां पर आप यमन में ये जो कैपिटल है सना, वो भी आपको हौती रेबल्स के ही अंडर में आती है। और आप जैसा कि देख सकते हो ये आपका Red Sea के कनेक्ट करता है। तो इसके लिए भी बताया जाता है कि इसके माध्यम से यहां पर ये जो आप नीचे देखिए, इसके माध्यम से ऊपर जो आपका port है सऊदी अरब का yanbu port, वहां पर हो सकता है कि शायद अटैक किया होगा। जहां तक अ, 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 हौतीज की बात है, ये शियाइट्स हैं और आपको पता ही है सऊदी अरब ये बेसिकली सुन्नी मेजॉरिटी कंट्री है। इसकी वजह से भी सऊदी अरब नहीं चाहता कि उसका जो पड़ोसी देश है यहां पर, अ, जो शियाइट्स हैं वो किसी प्रकार से रूल कर पाएं इसके अंदर। और एक और चीज यहां पर आपको पता होगी, जो ईरान है वो आपका श-, अ, शियाइट मेजॉरिटी देश है, तो इसकी वजह से बताया जाता है कि जो ईरान अक्सर सपोर्ट देता रहता है हौती रेबल्स को, इसकी वजह से भी सऊदी अरब ईरान से खुश नहीं रहता। तो ये पूरा मामला चल रहा है। I hope कि जो भी ये इंसिडेंट हुआ था इसके बारे में आपको जानने को मिल गया होगा। अगेन मैं यही कहूंगा कि हर एक चीज यहां पर पता नहीं चल पाती है, जो भी इंफॉर्मेशन था वो मैंने आपको अभी के लिए बता दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं। यहां पर आप देख सकते हो सी के बारे में, हम ओशंस के बारे में बात कर रहे हैं। मेडिटेरेनियन सी में आपने देखा होगा कई अलग-अलग सी वहां पर आपको देखने को मिलते हैं समुद्र। तो यहां पर कौन सा सी आपको नहीं मिलेगा मेडिटेरेनियन सी के अंदर, ये क्वेश्चन है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टा पे तो आपको मिल ही जाएगा। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.